हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः विज्ञान भारती, यूपी बोर्ड का पाठ छः, पाठ का नाम है जीव जगत। देखिए दोस्तों, हम इस पाठ का सभी प्रश्न उत्तर देखेंगे। अभ्यास प्रश्न प्रश्न नंबर वन है, सही विकल्प को छांटकर अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए। प्रश्न है, एक कोशिका जीव है। इसमें विकल्प है मनुष्य, केचुआ, युगलीना, छिपकली। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा युगलीना। युगलीना है एक कोशिका जीव। अगला प्रश्न है, मेरुदंड पाई जाती है। विकल्प है केचुआ में, जोंक में, तिलचट्टा में, मछली में। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा मछली में। अगला प्रश्न, अपुष्पी पौधे हैं आम, फर्न, जामुन, केला। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा फर्न। अगला, मूल रोम किसमें पाया जाता है? विकल्प है तना में, पत्ती में, जड़ में, पुष्प में। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा जड़ में। अगला प्रश्न नंबर दो है, निम्नलिखित कथनों को पढ़कर उनके सामने सही का निशान लगाइए तथा गलत के सामने गलत का निशान लगाइए। तो इसमें है, प्रश्न है, पौधों के भोजन की आवश्यकता होती है। तो जिस प्रकार मनुष्य को भोजन की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार पौधों को भी भोजन की आवश्यकता होती है। ये प्रश्न सही है। अगला है, जंतुओं में वृद्धि जीवन प्रयत्न होती है। ये गलत है। अगला, अमीबा बहुकोशिका जीव है। तो जो अमीबा है ये बहुकोशिका जीव नहीं है, ये एक कोशिका जीव है। ये क्या है? गलत है। आगे, पैरामीशियम एक सूक्ष्म जीव है। ये सही है, पैरामीशियम जो है वो सूक्ष्म जीव है। आगे, रंध्र गैसों के आदान प्रदान में सहायक होते हैं, ये भी सही है। आगे, गेहूं तथा धान बहुवर्षीय पौधे हैं, ये क्या है? गलत है। आगे, खरगोश अकशेरुकी है, ये भी गलत है। सूक्ष्म जीव हमें नग्न आंखों से नहीं दिखाई देते हैं, यानी कि जो सूक्ष्म जीव जो हमें आंखों से नहीं दिखाई देती हैं, यानी कि इसमें कह रहा है कि सूक्ष्म जीव हमें नग्न आंखों से दिखाई नहीं देते हैं, यानी कि सूक्ष्म जीव जो होते हैं हमें आंखों से दिखाई नहीं देते हैं। यहाँ पर देखिए गलत नहीं है, ये क्या है? सही है। जो सूक्ष्म जीव होते हैं वो हमें नग्न आंखों से दिखाई नहीं देते हैं। अगला प्रश्न है तीन नंबर, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। देखिए हमने यहाँ पर पूर्ति करके दिखाया है। प्रश्न है, भोजन से हमें कार्य करने के लिए मिलती है। तो जब हम भोजन करते हैं उससे हमें क्या मिलती है? ऊर्जा मिलती है। कार्य करने के लिए ऊर्जा मिलती है।
अगला है, सभी जंतु तथा पौधे श्वसन की क्रिया में गैस बाहर निकालते हैं। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि सभी जंतु या पौधे जब श्वसन करते हैं, यानी कि श्वसन की क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकालते हैं। अगला प्रश्न है, कछुए का जीवन काल लगभग वर्ष होता है। तो कछुए का जीवन काल 120 से 150 वर्ष तक होता है। आगे लाजवंती का पौधा स्पर्श के प्रति है, तो यहाँ पर भरा जाएगा संवेदनशील। अगला प्रश्न, अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने क्रिया को कहते हैं, यानी कि उत्सर्जन। अगला प्रश्न, पादप मिट्टी से की सहायता से जल एवं खनिज लवणों का अवशोषण करते हैं, यानी कि यहाँ पर भरा जाएगा मूल रोम। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, चार नंबर प्रश्न, स्तंभ क का स्तंभ ख से मिलान कीजिए। देखिए हमने यहाँ पर मिलान करके दिखाया है। स्तंभ क में दिया है मेढक और स्तंभ ख में दिया है, देखिए स्तंभ क में दिया है मेढक, पहला क्या है मेढक, तो जो मेढक है वो क्या है उभयचर है। आगे दिया है स्तंभ कंद, स्तंभ कंद हो जाएगा आलू। आगे अंडयुज, अंडयुज मतलब होता है जो अंडे देने वाले जंतु होते हैं, तो अंडयुज का मिलान हो जाएगा अंडे देने वाले जंतु से। आगे दिया है सलजम, यानी ये क्या है कुंभी रूप है, सलजम क्या है कुंभी रूप है। आगे प्रजनन, प्रजनन मतलब होता है अंडे या बच्चा देना, तो इसका मिलान हो जाएगा अंडे या बच्चा देने से। आगे उत्सर्जन, उत्सर्जन में क्या होता है कि जब उत्सर्जन होता है जो हानिकारक यानी कि अपशिष्ट पदार्थ होते हैं उनको शरीर से बाहर निकालना, यानी कि हानिकारक पदार्थों को शरीर से बाहर निकालना, तो इसका मिलान हो जाएगा हानिकारक पदार्थों का शरीर से बाहर निकालना। आगे संवेदनशीलता यानी कि धमाके को सुनकर चौंक जाना। अगला प्रश्न है पाँच नंबर, मक्का, प्याज, सरसों तथा बैगन में पाई जाने वाली जड़ों के नाम लिखिए। तो मक्का में झकड़ा जड़ होता है और प्याज में मुसला जड़, सरसों में मुसला जड़, बैगन में मुसला जड़। अगला प्रश्न है, मुसला जड़ तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। तो दोस्तों ये आप खुद से कीजिएगा। अगला प्रश्न है, किन्हीं तीन पौधों के नाम लिखिए जिनमें जड़, तना तथा पत्ती नहीं पाई जाती हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा बैक्टीरिया, कवक तथा शैवाल में जड़, तथा पत्ती और तना नहीं पाई जाती है।
अगला है किन्हीं दो बहुवर्षीय पौधे के नाम लिखिए। पहला है आम तथा गुड़हल, ये सब क्या है? बहुवर्षीय पौधे हैं। अगला प्रश्न नौ नंबर, झाक, देखिए इसमें दिया है नौ नंबर, शाक, झाड़ी तथा वृक्षों के पांच पांच उदाहरण दीजिए। तो शाक में हो जाएगा मक्का, पालक, सरसों, मटर, बैगन। और झाड़ी, झाड़ी में पांच वृक्ष हैं, यानी कि देखिए शाक में हमने उदाहरण लिया है पांच ठो, मक्का, पालक, सरसों, मटर, बैगन। और झाड़ी में गुलाब, जंगली बेर, करौदा, नीलकाटा, गुड़हल। और वृक्ष में नीम, आम, बरगद, पीपल, चीड़। अगला प्रश्न है दस नंबर, शाकाहारी, मांसाहारी तथा सर्वाहारी जंतुओं की पांच पांच नाम लिखिए। देखिए शाकाहारी में खरगोश, गाय, हाथी, बकरी, घोड़ा। शाकाहारी और मांसाहारी शेर, चीता, गीदड़, तेंदुआ, चील। और सर्वाहारी यानी कि शाकाहारी भी होते हैं और मांसाहारी हो, यानी कि जो शाकाहारी भी होते हैं और मांसाहारी भी होते हैं, इन दोनों का गुण सर्वाहारी में पाया जाता है। इसमें हो जाएगा मनुष्य, बिल्ली, कुत्ता, कौवा, गौरैया। तो देखिए दोस्तों, इसमें इतना ही प्रश्न दिया था। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।